साड़ी हमेशे से ही हिंदू संस्कृत में महिलाओं के पहनावे एक बिशेस महत्तु रखती हैं जिसे हमेशे से अलग-अलग स्टाइल से अपने फैशन स्टाइल के साथ कुछ अलग रूप में महिलाओं ट्राई करते वे नजर आ जाती हैं इस साड़ी स्टाइल ना सिर्फ इंडिया में बलकि विदेशी महिलाओं को भी खूब भाया है जब भी विदेशी महिलाओं बाहर से घोमने के लिए आती हैं और भारत में बनी साड़ियों को पहनना और लेना बहुत ही पसंद करती हैं अगर फैसन स्टेटमेंट को लेकर बात करें तो डेजाइनर ने इन दिनों साड़ी के कई डेजाइनर और पैटन्ट लेकर आए हैं जिसमें अलग-अलग जगों की वर्क की साड़ियों को शामिल किया गया है साड़ी आदिकाल सी भारतियता की पहचान है इलगभग पार्स से 6 गज लंबी होती है और ये वलाओ जया चोली और पेटी कोड के साथ पहननी जाती है वही महाराफ्ट में नोगज की साड़ी पहनने का रिवाज हमेशा से ही फेमस रहा है बनार्सी साड़ी को लेकर बात करें तो बनार्सी साड़ी शुब औसरों पर पहननी जाती है और ये उत्तर फ्रदेश के चंदोली बनार्स जौनपूर आजमगर्ण मिर्जापूर और संत रविदास नगर जिले में बनाए जाती है रेशम की साड़ियों पर बनार्स में बनाई के संजरी में डिजाइन मिला कर बनने से तयार होने वाली सुन्दर रेशमी साड़ी को बनार्सी साड़ी आपके कई स्टाइलिश लुग के साथ ट्राई कर सकते हैं और महाराष्ट की साडी की खास बात ये भी है कि नोग गज लंबी होती है और इसे पैठती कहते हैं ये पैठन शहर से बनती है और इस साडी को बनाने की प्रेणना अजन्ता की गुफा से ही मिलती है और कई चित्रकारी गत्विदियां भेग की जाती है इसे पहने का आपना परंपरिक स्टाइल है जिसे वॉलिवुड एक्रेस भी इंदी नों अपने फैशन सिंस में शामिल कर रही है पटोला साडी और ये साडी मुकते हथ करगे से बनती है पटोला साडी दोनों और से बनाये जाती है और इसमें बहुत सी वारी काम किया जाता है और ये रेशम के दागों से बनाये जाती है महिशरी साडी जो मुकते मध्वरदेश में पहनी जाती है पहले ये सूती साडी बनाये जाती थी लेकिन अब धीर धीरे रेशम से बनाये जाने लगी है हुलकर वंश की महान शासक देवी अहलिया बाई ने धाई सो साल पहले गुजरात सिलाकर महिशर में कुछ बुनकरों को बसाया था और उन्हें घर ब्यापार और अंग सुबधाएं भी दी थी यहीं बुनकर महिशरी साड़ी तयार करते हैं और चंदेरी साड़ी ये चंदेरी की विश्व प्रसिद्ध साड़ीयां आज भी हतकरगे से बनाये जाती है और इसको पहना जाता है लेकिन अब यह आम लोगों तक भी पहुँचने जा रही है नेक्स्ट नाइन लाइफ नुज्टास की रिपोर्ट